दिवाली आजा और हमारे घर पे मीठी मट्री ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता तो आज बनाएंगे कुछ अलग तरीके से ये जूसी और क्रिस्पी मीठी मट्री की रेसिपी जिसे देखते ही मुँ में पानी आ जाएगा इतना जादा ये रसीला बनकर तयार होगा और इतना क कहोगे वाँ तो चलिए फरेंट्स इसनी के साथ मैं शुरू करती हूँ सबसे पहले बनाने के लिए इक डो तीयार करेंगे लिए यहां पर parlे रही हूं दो कप मैदा तो यहां पर देखिये मैं यह जाल करके आप अपने हिसाब से मेदा कमई स्थिया कर एक पनी मुक नमक झ तो यह दीखिए Western we have a 3-4 चाहरे करें यहाँ अच्छे तरीके से अच्छे तरीके से मौयन कर लेना होना बहुत ज़्रूरी तो भिले Son गप secondly फ्रेंस यहाँ पर मैंने मौयन कर लिए वह हैं इस तरीके से स्मैंपर तरीके से छाचैनल बल् tara तो चलिए न अच्छे तरीके से मैं यहां पर पाई डालते वे डो त्यार कर लेती हूं तो यह दिखे फ्रेंड्स थोड़ा सा टाइट डो त्यार करेंगे बहुत जादा सक्त नहीं होना चाहिए थोड़ा सा नॉर्मल सा होना चाहिए तो आप देख सकते हैं बिल्कुल इस त सबसे एक कप मैंने चीनी ली है और ना सिर्फ चीनी भींग जाए उतना ही हम पानी इसमें एड़ करेंगे तो यहां पर चीनी को मैल्ट होने तक हम पकाएंगे और यहां पर केसर का पानी में डाल रहे हूं यह देखिए इससे चाशनी में अच्छा कलर आ जाए फ्रेंड्स इस अच्छे तरीके से यहां पर चला देंगे और चीनी को अच्छे तरीके से मेल्ट होने तक थोड़ा सा हम इसे पका लेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको चीनी को मेल्ट कर लेना है तो यह देखिए फ्रेंड्स यहां पर यह चाशनी बनकर बिल्कुल रेडी है तो इसका क्या करना है मैं आपको बताओंगी तब तक इसे अच्छे तरीके से mix करने के बाद फ्रेंड्स रख देते हैं अब हम side में और चलिए डो को check कर लेते हैं तो यह देखे डो अच्छे तरीके से set हो चुका है 10 से 15 मृट में यह दो अच्छे तरीके से set हो जाएगा तो यह यहाँ पर पाद साइसरी कि आए हैं रोटी कि को देंगे नियुक्त आपके से पर तियार उने को इसाइड के सब्सक्रा में पर एक शुक्त resolve सब्सक्राइब तो य्या तरीके से मैं fold करके side में रख दूँगी और सारी रोटिआ इसी तरीके से बेल लोंगी फेh पहले में तो फटा फट न इस तरीके से हम रोटी बेल कर त्यार कर लेंगे मैं देखा हूँ तो यह दिखें फरेंड अब क्या करेंगे यहां पर एक लेंगे और एक में क्या करेंगे जो हमने कानफलार और ओयल का हमने जो त्यार कर रखा है इसके उपर हम लगाते जाएंगे अच्छे तरीके से और एक एक रोटी को हम उपर से इस तरीके से रखके फिर उपर से हम ये कानफलार ओयल का लगा देंगे इसी तरीके से जितने हमने रोटी तयार कर डखी है friends बेल के, ऊपर से हम लगाते हुए इस तरीके से रख लेंगे और उपर से अब देखें आपर हलके हातों से हम बेलन चलाएंगे तो ये देखें friends कुछ आपको इस साइज में बेल कर तयार कर लेना है मैं आपको देख दिखा देती हूँ ये इसकी ठीकनेस कितनी रखी है मैंने कुछ इतना होना चाहिए आपका और ये जो हमने कानफलर और ओयल का बना रखा इसके ऊपर से भी हम अच्छे तरीके से लगा लेंगे आपको इसे बहुत अच्छे तरीके से लगाना है लगाने की आप ख्राइंड से मीं सवेटे हो दो ये बहुत हम इस से अच्छ में आपको ऐनकी अच्छे तरीके से रोल कितका है अच्छ आइब को घुल आपको फशुल के से तरीके से रोल करिए जब यह फ्राय होंगे ने इसके लच्छे बहुत बढ़िया तरीके से निकल कर आएंगे आप देख सकते हैं कैसे इसमें लेयर्स दीख रहे हैं यह बहुत क्रिस्पी बहुत बढ़िया मठरी बनकर त्यार होगी फ्रेंड्स तो हलके हाथों से आपको दबाते वे कुछ इस तरीके से कर लेना है और यहाँ पर पेट में रखते जाएंगे करके फ्रेंड्स तो यह देखे हैं हमारी मठरी कुछ इस तरीके से त्यार हुई है अब इसे फ्राय करेंगे फ्राय करने के लिए ओल को एकदम कम गरम रखेंगे तब ही मठरी को डालेंगे वरना क्या होगा आपकी मठरी उपर से सिख जाएगी और अंदर से कच्छी रह जाएगी फ्रेंड इसमा उलर प्रट करते हुए हम अच्छे तरीके से इसे से शेख लेंगे जब तक इसमे अच्छा कलर नहीं आजए तो यह देख सकते की मठरी मेच्छा कलर आ चुका और इसके लेयर्स भी कैसे खुल गए हैं तो Slow flame पे हिसले आपको मठरी को fry करना तभी इसके लेयर्स अच हलका सा गरम करने के बाद ही हम इसमें डालेंगे मठ्री को और इसे उलट प्रेट करते ना चाशनी में हम करीब 10 से 15 मियट के लिए इसे छोड़ देंगे भी गोकी इसमें ताकि अच्छे तरीके से चाशनी एब्जॉब कर ले और जब हलका ठंडा हो जाए तभी दूसरा आप बैच डाले मठ्री का तो यह देखिए यहां पर न मैं चेक कर रही हूं 15 मियट बाद तो आप देख सकते हैं बहुत ही रसीला मठ्री बनकर तयार हुआ है चाशनी काफी अच्छे तरीके से इसने सोक लिया है उपर से हम डेकुरेट कर देंगे यहां पर चांदी के परत थो कि अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो के लाइक चाल्ड गया है